गुड़ मॉनिंग स्टुडेंट्स तुड़े अवर न्यू पोएम इस वा टाइगर इन दा सू एक जो टाइगर है बाग है वो जब चिडिया घर में होता है तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है या अपनी तागत को जो वो कैसे भूल जाता है या फिर आप ऐसे कह सकते हो जब किसी पर ज़्यादा जब किसी वैक्टी पर या जब किसी हूमन बिंग्स पर या फिर जानवर पर ज़्यादा प्रतिबंद लगा दिया जाता है तो उसका बिहेवियर कैसा हो जाता है तो दिस पोएम कॉंट्रेस्स अ टाइगर इन दा जू विद दा टाइगर इन इट्स नैचरल हैबिटेट कॉंट्रेस्स होता है तुलना करना कि एक कि यह पोएम है जो एक तो जो टाइगर है बाग है वो जू में होता है और एक इसके जो प्राकर्तिक हैबिटेट जो इसका आवास होता है जिसको हम जंगल कह सकते हैं या फोरेस्ट कह सकते हैं वहां होता है उसके बीच का मतलो तुलनात्म का ध्यन है जो पोएम है वो पहले चिडिया घर से लेकर जंगल की तरफ बढ़ती है एक बार पोएम को धीरे से पढ़ें और जो जंगल में है उसके बारे में ताइगर के बारे में बताना है हमने और जो जू में जो ताइगर है वो स्टेंजर हमने बताना है कि कौन सा जो टाइगर है वो जंगल में है कौन सा टाइगर है जो जूप के अंदर है जो ये लेसली नोरिस द्वारा लिखी गई पोएम है बहुत इंटरस्टिंग पोएम है He's stuck in his vivid strips I'm vivid होता है उसके जो अलग-अलग या फिर आप कह सकते हो जवलंद strips होता है धारियाँ यानि कि वो जब चलता है तो जूप उसकी जो धारियां है सिर्वाग के जो शरीर ठारिया होती है वो जवलंद धारियों के साथ यानि चमकदार धारियों के साथ बढ़ता है चलता है दफ्यू स्टेपस ओफ इज केज याने कि वह जो केज पिंजरा है उसका उस पिंजरे के में कुछ कदम चलता है ओन फैड्स ओफ वैलवेट कैई और जो वैलवेट यैंने की आप यह कह सकते हो एक परकार से मकमली और जो पैड्स यानि इसके जो पाउं का जो तला होता है वो जब पंजे बाहर ने निकले होते हो गुद गुदा होता है यानि कि आप उसको कह सकते हैं मकमली कह सकते हो वो मकमली जो उसके पाउं है उसके साथ वो आगे बढ़ता है यानि किसी परकार की कोई आवाज नहीं करता in his quiet raise raise होता है क्रोध या गुसा यानि कि वो गुसे से लाल है लेकिन वो क्रोध बिल्कुल क्रोध में ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल सांथ है क्योंकि वो जेल के इंदर यानि कि एक पिंजरे में बंद है he should be lurking in the shadow sliding, throw long grass, near the water hole, water plump, deer pass he should be lurking lurking होता है गुपत रूप से in shadow, shadow होता है छाया यानि वो छाया में गुपत रूप से आगे बढ़ सकते है यानि चपने आपको छिपा कर बढ़ सकता है सिकार के लिए sliding, sliding होता है आगे बढ़ना थ्रोग long grass और वो जो लंबी घास है उसमें आगे की तरफ बढ़ सकता है near the water hole यानि कि पानी के स्रोथ के पास यानि जहां पर सभी पानी जैसे एक जंगल में जब हीरन है या deer है या कोई और जानवर है जब पानी पीने के लिए आते हैं तो जो tiger है वहाँ पर मतलो एक घात लगा के बैठा वह होता है उसका सिकार करने के लिए water plump deer pass where where sorry water ने वेर जहां पर जो plump होता है मोटी यानि फैक्टी जो deer है हीरन है वो गुजरती है या पानी पीने के लिए आते है तो उसका सिकार कर लेता है he should be snarling around houses snarling होता है गर्जना यानि कि वो गर्जन करता है दाडता है घर के चारों at the jungle's age जंगल के किनारों पर वो क्या करता है किनारे पर वो दाड लगाता है bearing his white fangs his claws terrorizing the village यानि कि वो क्या करता है अपने को स्पेथ दांत है अपने मूँ को मतलो स्पेथ दांत दिखाता है अपने मूँ में से और उसका जो जबड़ा है उसको दिखाता है और क्या करता है जो एक आवाज के साथ लोगों को के अंदर आतंक फैलाता है यानि कि वो क्या करता है कि डर पैदा करता है टेराइजिंग यानि की डुराना but he is locked in a he has locked in a concrete cell परंटु है एक concrete यानि की cement के cell में बंद है लोक है she is strength behind bars, bars होता है सलाखें उसकी जो strength है यानि की उसकी जो ताक्त है वो कहा है बार्स यानि सलाखों के बिलकुल पीछे बंद है वो पिछली रात के समय में क्या करता है आखरी आवास सुनता है पेट्रोलिंग कार्स पेट्रोलिंग जो गस्त लगाते हैं कारे होती है यानि कि जो चोरी को रोकती है या जो भी अपराधिक जो खटनाए है उनको ग्रोकनती है उनको बोलते हैं पेट्रोलिंग कार्स यानि जब हमारे पुलीस वाले सोरी पुलिस वाले जब हमारी कार हमारी सुरक्षा करते हैं तो पैट्रोलिंग करते हैं याने कि ड्यूटी देते और वो चमकदार सितारों को अपनी चमकदार रांकों से नीस सहाय रूप से देख रहे हैं तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि जो एक टाइगर है उसकी ताकत को किस परकार से पिंजरे में कैद कर दिया गया है जब वो जंगल में था तो अपनी इच्छा से क्या कर सकता था इधर उधर खूम सकता था सिकार कर सकता था लेकिन अब उसको वो सिकार नहीं कर सकता अपनी इच्छा से तो किसी भी जानवर को यदि हम पिंजरे में डाल देंगे तो उसकी स्वतंतरता को पर रोक लग जाएग Suppose किजिए Dear Students अब Suppose किजिए कि माल लीजिया आप पिंजरे में किसी कमरे में कैद है और आपको बाहर निकलने पर परतिबन अपर तो आपको कैसा महसूस होगा तो वही महसूस या वही बातें किशको महसूस होती है जब हम किसी जानवर को पक्षी को जब हम कहां रखते हैं किसी पिंजरे में या बांध कर रखते हैं तो जो फर्स्ट एंजा है वो सो करता है कि टाइगर है जो किसमे है जो है टाइगर इन जू जो सेकंड स्टेंजा है वो सो करता है टाइगर इन जंगल और थर्ड जो स्टेंजा है वो सो करता है टाइगर इन जंगल फोर्थ क्या सो करता है टाइगर इन जू और फिफ्ट क्या सो करता है टाइगर इन जू I hope you will learn it much and now and yes tomorrow we will discuss about the questions in this poem and the poem the tiger have to read not to write तो आपने इसको write करना नहीं करना सिर्फ आपने पढ़ना है ऐसे जो जो the panther है वो भी आपने poem क्या करनी है सिर्फ read करनी है Thank you Have a good day